कि अरे भाईया यह सब इतना रेड़ेट क्यों हो रहा है सारे के सारे पॉइंट्स रेड़ा रहे हैं कुछ लगता है गड़बड है अच्छा से अनलेसिस वाला पॉइंट्स भी रेड़ा रहा है इसको ठीक करना पड़ेगा ऐसा कॉंटेंट जो सर्च एंजन फॉरंग एक्सेप्ट कर ले और एसी ओ फ्रेंडली हो और लोग उसके साथ इंगेज हो उसके उपर टाइम अपना स्पेंड करना चाहें यह लिखना जो है बड़ा ट्रिकी काम है और इस ट्रिकी काम को असान करती है हमारी योस्ट की प्लग लिखते हैं तो एक्षिली इस हालत में नहीं होता सारा कुछ मैं इसको भी रिमूव करूंगा यहां से और आपको बताता हूं कि बैसिकली होगा गया तो आर्टिकल लिखने से पहले अगर आपकी योस्ट की प्लगिन है और आपके पास आपके अड्मिस्ट्रेशन ने जिन है तो लेट्स टार्ट आपने अगर आर्टिकल लिखना है कोई भी तो आर्टिकल का जाहरी बात है यहां पर आप एक टाइटल देंगे तो मैं ऐसा करता हूं कि यहां से कोई भी टाइटल हम इंटरनेट से उठा लिटते हैं स्पोस हो तो यूज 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 प्लगिन इ जो चीजें जो हैं प्रॉप पर नौन उसको कैपिटल लाजमी करें वर्डपैस भी प्रॉपर नौन है तो यह ऐसा करने के बाद मुझे कहां जाना होगा यह देखें यह साइट के ओपर ना रीडिबिलिटी अन अवेलेबल आ रहा है और SEO नीड्स इंप्रूव्मेंट आ है तो असल में होता क्या है यह आपको इसी हालत में नहीं मिलेगा यह यहां पर जो सेकंड बार है वीडियो नंबर वन का लिंक आपको इसी वीडियो की नीचे मिल जाएगा जिसमें इस पूरे के पूरे एडिटर की बेसिक इंट्रोड़क्शन आपको सारा दिया कि कैसे कह हां से क्या होगा उसका लिंक आपको मिलेगा नीचे उसको लाजमी देखें और उसके अंदर मैंने इसको बंद करने की बात की है कि यह यह अभी बार आपके काम की नहीं इसको बंद कर दें यह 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 प्रिमियम की बार तो इसको डिसकस करते हैं यह है क्या बला तो एक्श copy वीडियो थोड़ी से लंबी हो सकती है लेकिन आप एस वीडियो को देखने के बाद इसके बाद बेखेंगे कैसी हो फिरेंडिली कार्टिकल लिक सकें इंशाल्ला तो इसके बाद आप इसको उठाकर यहां focus key पे लिएगे फोकस की फ्रेश्व मेरन आई मेरन कोड़ya मेरन रखा Dlatego इसके बाद मेरन अपर इसके तोडीओ आ बहुत हवनौ भी लिखनी होगी हवनौ लिकनी ओगी इसका Snippet यह Slug है जो इसका यह Slug कहांपे होता है यह Slug होता है यह Permalink जो आपका है Permalink होता है आपका Suppose जो जिसके उपर आपकी साइट बेसिकली आ रही जिस तरह देखें यह Yoast की Plug-in SEO के Block के अंदर WordPress के यह उसने रखा हुआ है यह आपका Permalink होता है Permalink जितना आपका जनल होगा जितना Specific होगा उतने आपके Search Panel को असानी से आपका आर्टिकल ढूमने में असानी होगी तो यह हमारा Permalink बन जागा अगर आप खुद इसको यहां पर अब हमने स्लग के अंदर वह पर मैं लिंक जो हमने यहां पर स्लग सेट करेंगे वह उपर पर मैं लिंक है मारा खुद बहुद ही चला जाएगा अच्छाब यह है मैं पहले से कॉपी करके यहां पर रखी है यहां पर आपने अपने लिके हुए आर्टिकल से यहां पर यहां पर रपीट कर सकते हैं दो तीन बार अपनी बात को उससे होगा क्या कि आपकी यह जो चीज है यह बड़ा बेस्ट हो जाएगा आपका काम और अगर मैं इसको चोटा करता हो न तो यह देखिए कि यह बार चोटी होती जाएगी यह देखें यह देखें वो कह रहा है कि अब यह ग्रीन हो गई लिखा अच्छा है इतने लाइनों में ठीक है और इसको आप अच्छा जाएगा तो आपने इसको यहां से एडिट करकी अपनी चीज़ें इस लग लिखना इसके अंदर और मैटा डिस्क्रिप्शन लिखनी इसके अंदर उसके बाद आप जो यह सबसे बड़ा फाइदा यह आपको खुद से बताएगा कि भई पंगा कहां पर आ रहा है तो आप हमना की फ्रेज यहां से उठा के मैटा डिस्क्रिप्शन में उसको यूज करें ताके उसकी प्लगिन को थोड़ी सी तसली हो जाएगे यह काम कर रहा है तो देखें उसने वह वाली चीज़ जहां से रमूव कर दी कि की फ्रेज तो आ गया भई की फ्रेज की लेंथ भी ठीक है कि फ्रेज मैटा डिस्क्रिप्शन में भी आ गया है लेकिन मैटा डिस्क्रिप्शन की लेंथ के बारे में वो भी कहरा है कि मैटा डिस्क्रिप्शन इस ओवर 156 गरेकर तो इसको यहां से एक आप अच्छे त्रहीं से चल रहे हैं। उसके पाद है हमारे नो ney लेंठ है। हमारे country रख़ कंटेन्स जिरो वर्ड रहा है यहां पर वर्ड भी नहीं है तो हमें तो हम यहांपर Text टेश्ट करना सबसे पहले तो हम अपनी ही website से the ors को हम यहां पर आके add लेते हैं। थिक Walter और यह चीज़ें यकीन करें अगर प्लग नहीं होगी आपके पास तो आपको बड़े सारे इस्यूस बनेगे इतने सारे इस्यूस को नहीं होगे हो गया है मिनमम 300 वर्ड यह आपका वर्ड काउंट चार रहा होता है यह थिका उसके बाद हम आएंगे इसके रीडिबिलिटी अभी ऐसी हो के मदर यह निचे इस्यूस है यह आपके खुदबागों सॉल्व हो जाएंगे जब यह इस्यूस है ना सब आप यह यह आपके इस्यूस किया है यहां निचे में से थोड़ी सी धायडिबिटी के मेरी स्क्रादे करिए और cosmth है निचे में थोड़ी सी धायडिप यह थी बना धेता हूं यह ब्लुकूल ठीक हो जाए गई यह स पैसिवाइज के ठीक यूज किया है रिडिंग इज है हमारी यानि कि हमने जो लिखा है वो अच्छा लिखा है और कंजेक्टिव सिंटेंसिस हमारे आ रहे हैं दूसरे के बाद परग्राफ की लेंथ गुड है सिंटेंस की लेंथ जो है वो गुड है तो देखें ये वो चेकलिस्ट है जो यूजिली आप खुद कभी भी चेक नहीं करते हैं जब आप आर्टिकल लिखने के बाद अपलोड करते हैं उससे पहले तो ये अगर आपको आटो मिल जाए तो हमें क्या ज़रूरत है खुद से खपने की ये तो हो गया हमारा readability का issue solve और ये issue की जो उन से status होंगे वो यहां पर show करेगा red mean के बहुत बुरा है orange mean के थोड़ा सा better है और green mean के it's good तो अब हम अगर आगे चलें अच्छा ये जो heading मैंने add किया न ये heading आप इसके अलावा भी कहीं पर अंदर add का सकते हैं suppose मैं इसको भी heading 1 बना सकता हूँ या अगर मैं कहीं पर gaming comparisons दे रहा हूँ तो ये game की जो main नाम है उसको heading 1 के दिया उसका जो tag line है उसको heading 2 के दिया और नीचे उसका paragraph लिख दिया तो इस तरह actually search engine को जब वो crawl करता हूँ आएगा ऐसे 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 crawl करता हैगा तो उसको मिल जाएगा उपर से नीचे यह heading है यह बंदे के पास काम की चीज़ लिखी हुई है और वो आपके article को लाजमी तोर पे उपर लिख आएगा उसके बाद हम चलते हैं SEO के उपर SEO readability के उपर चलते हैं यह है यह SEO readability हमारी और जिस पर यहां पे एक हमें लंबी सी list नज़र आ रही है वो कहरा है कि outbound link का आपने कोई add नहीं किया है add some outbound links what is outbound link outbound link basically होता है अगर मैं किसी authenticate किसी अच्छी website जो already इस मेरे issue के उपर लिख रही है उसका यहां पर link दे दू तो उसको outbound link बोलते हैं अपने article में एक दो ऐसे website के link देने से कोई हर्च नहीं है लिकिन ज्यादा ना दें अगर आप ज्यादा देंगे है उनको थोड़ा सा limited होना चाहिए उसके बाद अगर आप outbound link डालेंगे तो यह भी green हो जाएगा उसके बाद internal links भई या आपने अगर article लिखे होए हैं अपने और आप एक ही category के writer है suppose मैं android का writer हूँ मैंने android की game पे को आर्टिकल लिखा है कि क्या आपको पता है कि यह ऐसा भी हो जाता है चलें जड़ा आएं उस article को पढ़ें और नीचे मैं उसका internal link एड़ करूँगा जब मैं internal link एड़ करूँगा तो उसके बाद उस internal link एड़ करने के बाद मेरा internal link create हो जाएग और आपका यह भी green हो जाएगा इसके बाद key phrase introduction हमारा जो introduction है यह विला जो meta description है इसके अंदर हमने key phrase को एक बार use किया है ज्यादा अच्छे तरीके से हमें यूज करना चाहिए यहाँ पर introduction हमें एक paragraph डालना है और उसके अंदर अपने key phrase को दो तिन बार घुमा फिरा के लाजमी डालना है इसके अंदर अपने key phrase को दो तिन बार जो है वो लाजमी डालूँगा मैं इसको मैं paragraph में आता हूँ ठीक है और इसके अंदर मैं अपने key phrase को दो तिन बार डाल दूँ तो उससे होगा क्या अच्छा अब यह key phrase डालने से क्या होगा मेरा introduction गूगल को start पर ही introduction में key phrase मिलेगा और उसे यह नहीं लगेगा कि यह को बंदा जो है लिखने वाला यह unknown है सारी situation से वो समझेगा कि इसके पास इतना content है जो यह introduction में उस content का हवाला दे रहा है और निच्छे heading subheadings में भी दे र हमारी जो key phrase है इसको हमारे article में भी propagate करना चाहिए दो चार बास key phrase मतलब यह कि समझने के title ही हमारा जिस हो हम चाहरे है कि user जब search करें तो हमारा article नदर है उसके बाद हमारा key phrase subheading में होना चाहिए था यानिक है heading 2 में जो हमने नहीं शामिल किया अगर हम वो शामिल करेंगे त करता हूँ suppose यह तो मुझे इसकी alternate text जो इसकी जगह पर आएगा इसका title इसकी caption इसकी description यह सारी चीज़ें लाजमी देनी है सपोज alternate test में मैं इसको देता हूँ आल्टरनेट basically बहुत दो चार कामों के लिए इस्तमाल होता है एक वो इसकाम के लिए इस्तमाल होता है कि अगर आपकी image upload नहीं हुई तो इसकी जगह पर खाली जगह ना बचे वो यह शो कर दे ठीक है यहां पर इसका title वो लाजमी दें थोड़ी सी description ने सपोज मैं यहां पर description में लिखता हूँ पेस्ट एंड पेस्ट पेस्ट इसको इंसर्ट इंट पोस्ट करके मैं आपको दिखाता हूँ यह देखें यह हमारे पास यहां पर आ गया अब इसकी description भी है इसका title भी आ जाएगा हमारे पास ठीक है तो मैं इसको यह मीड में लेग जाता हूँ ठीक है अब यह अगर suppose नहीं भी आती है और अगर आप इसको view as करेंगे न तो यह आपको image वहां पर नजर आएगी कि यह image basically है कैसी मैं इसको preview करता हूँ ठीक है वह image यहां पर अभी आई नहीं है ठीक है जब वह image यहां पर आजे की properly upload हो गए क्योंकि यहां से हमने भी इसको यहां पर प्रॉपर किया नहीं है image का size बहुत चोटा है ठीक है इमेज की quality और size भी बेंड करता है यह देखें यह thumbnail की image थी जो मैंने यहां पर लगा दी इसलिए आगे जाने रही है अच्छा यहां पर अगर आप image लगाएं तो उसका alternate text और उसका जो title है वो जरूर दे हम यहां पर थे meta description की length को अच्छा रखें SEO title की width को बेतर करें तो हमारा यह green हो जाएगा जो हमारा key phrase synonyms यानि के जो हमारा key phrase है उससे related मिलते जुलते synonyms को भी यहां पर आपने add करना है वसाल के तोर पे अगर मेरा key phrase है कुछ ऐसा smoking से related तो मैं smoking से related मिलते जुलते जुलते जो word है उनको भी यहां पर डानूगा तो इस तरह से मेरी readability और SEO जोब तक better better नहीं होती है तब तक हम इसको upload नहीं कर सकते ना आपको करना है at the end आप इसको facebook के यह facebook का preview है ठीक है कि facebook के उपर इसका preview कैसे आएगा facebook का title क्या होगा description कैसी होगी facebook के अगर आप इसको लगाते है उसके उपर और यह twitter की है facebook के उपर आपने कैसे लेके जाना है इसके उपर मैं एक विडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बताऊंगा कि जब आपने आर्टिकल लिख लेना है उसके बाद आर्टिकल के उपर traffic लाने के लिए social media कितना हैं गरदार अदा करता है तो हम उसका कुछ इस तरह अंगर के रख लेंगे के how to gain traffic from social media ठीक है content writing में तो जब तक आपके at the end मैं आपको बताना चाहूँगा जब तक आपके योस्ट की plugin इंस्टाल होने के बाद जब तक आपके ये दोनों green ना हो जाएं ये और ये तब तक आर्टिकल को upload ना करें तो टॉप आर्टिकल है ना दुनियां के health issue in Asia टॉप आर्टिकल टॉप आर्टिकल ऐसे ही नहीं होते हैं आप देखिएगा notice कीजिएगा कि उन्होंने वो जो सारी चीसे योस्ट बता रहा है उन्होंने डाली है पर्मा लिंक है heading 1 है paragraph है ठीक है और उसके बाद outsource link है click here पे more और का tag है अंदर heading 2 है यह देखें यह headings है इसकी यह उसने अपने ही और आर्टिकल का internal bound दे दिया कि यहां पर आओ हमारे और आर्टिकल भी पड़े हुए है ठीक है इसके लावा मैं आपको दिखाता हूं जो आर्टिकल दुनिया के top websites पर पड़े होंगे suppose that यह हैं आपको और आर्टिकल में नजर आएगा कि यह आर्टिकल एम ही नहीं उपर चले गए इन आर्टिकल में थोड़ी बहुत उसने मेनत की है देखें यह उसके headings है अब उसको आप देखें गूगल ने इसको क्यों कि उपर लेके आए क्यों कि Google को लगा यह इसके पास तो ज्यादा information ह नहीं देखें कितने इसने heading subheadings बनाई है यार इसके पास तो बड़े काम की information है और यह healthy नौशिया को ना बार बर नीचे यूज़ कर रहा होगा इसके अंदर लेकिन stuffing नहीं करनी है stuffing में क्या आपने बिला वज़ए नहीं डालते जाना है ठीक है उसके बाद you have to set a feature image for your article which will be shown on the first page like this यहां पर first page है यहां पर यह जो इमेज है ना यह featured कि जिस तरह यह जो इमेज है यह वह ली यह image यह यह featured image होती है यह featured video भी लग सकती है ठीक है यह आपकी feature image यहां पर आगे यह देखें यह SEO का issue आगया है यह feature image should be 200 by 200 pixels कम असकम इतनी होनी चाहिए thanks to yours plugin यह उसने हमें बता दिया अब यह जो चोटा सा मुन्ना है यहां पर यह क्यों इतना happy है और यह oneplus का critical issue क्यों आ रहा है य यह है grammarly, grammarly के बगएर अगर आप बहुत अच्छी English भी लिखते हैं लेकिन आप native नहीं है तो grammarly के बगएर आप grammars की और दूसरी mistakes spellings की कर जाएंगे यह बहुत ज्यादा possibility है तो उस possibility को कम करने के लिए grammarly जो है उसको हम install करते हैं और grammarly की extension कैसे install करनी है और कैसे होने चाहि और कैसे work करेगी यहां पर कि हम अगली वीडियो में देखते हैं उस वीडियो का भी link में यहां पर description में दूँगा इस वाली वीडियो से related कोई अगर आपके पास जहन में सवाल है तो नीचे WhatsApp का number भी दिया हुआ है और उसके इलावा आप comments में भी पूछ सकते हैं कि कैसे solve क करने यहां actually WhatsApp का number sterics में देने का issue यह है कि आप comment करें आपको personally फिर मैं contact खुद कर लूगा और आपके अगर कोई और भी issues है इसके इलावा तो हमाना solve कर दूँगा